नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech boy Mukesh में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Vivo T one forty four watt variant के फ़ोन में smart call setting कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में setting ओपन करना है। setting ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आना है। यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी का, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहाँ कहीं भी स्मार्ट मोशन का ऑप्शन दिखाई दे उस पर क्लिक कर दीजिए। स्मार्ट मोशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको स्मार्ट कॉलिंग का ऑप्शन दिखाई देगा या कॉलिंग का ऑप्शन, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे चलिए आप लोगों को बता दे रहे हैं कैसे ऑन करना है और कैसे इसका यूज करना है। पहले ऑप्शन को अगर आप लोग अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं, जो कि smart call लिखा हुआ है, इस ऑप्शन को अगर ऑन कर देते हैं तो आप अपने कॉन्टैक्ट में जाते हैं, किसी भी कॉन्टैक्ट नंबर पर क्लिक करते हैं और आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाते हैं, ऑटोमेटिक उस जो नंबर पर कॉल जाने लगेगी। आपको कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे सिर्फ उस नंबर पर क्लिक करना है और अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाना है, ऑटोमेटिक कॉल जाने लगती है। इसके बाद है स्मार्ट आंसर का ऑप्शन। स्मार्ट आंसर के ऑप्शन को दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जब भी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है उस कॉल को अगर आप लोग रिसीव करना चाहते हैं तो आपको अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाना है, ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी, आपको रिसीव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे स्मार्ट आंसर का यूज इसलिए होता है। अब इसके बाद है स्मार्ट स्विच का ऑप्शन। अगर आप अपने फ़ोन में स्मार्ट स्विच के ऑप्शन को ऑन कर देते हैं दोस्तों, अगर आप जो फ़ोन पर बात कर रहे हैं और अपने फ़ोन को आपने हैंड फ्री पर रखा हुआ है और जैसे ही आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाएंगे, ऑटोमेटिक हैंड फ्री मोड से आपका फ़ोन हट जाएगा और जैसे कान के पास से दूर ले जाएंगे ऑटोमेटिक आपका फ़ोन हैंड फ्री हो जाएगा। तो इस तरीके से स्मार्ट स्विच होता है हैंड फ्री और जो है रिसीवर मोड में, इस तरीके से आपको इसको ऑन कर देना है। अब इसके बाद है स्मार्ट म्यूट का ऑप्शन। स्मार्ट म्यूट के ऑप्शन को अगर आप अपने फ़ोन में ऑन करते हैं तो आपके फ़ोन पर जब भी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है तो उस समय आप अपना फ़ोन उल्टा करके रख दीजिए। जैसे कि कॉल आना चालू हुई, आपका डिस्प्ले ऊपर है नीचे कर दीजिए, नीचे है तो ऊपर कर दीजिए, ऑटोमेटिक वह कॉल म्यूट हो जाएगी। इसके बाद लास्ट में है वेव टू हैंड फ्री का option. Wave to hand free के ऑप्शन को अगर आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर जब भी कोई इनकमिंग कॉल आती है उस कॉल को अगर आप लोग रिसीव करना चाहते हैं, वो भी हैंड फ्री के साथ रिसीव करना चाहते हैं, फ़ोन भी रिसीव हो जाए और फ़ोन हैंड फ्री भी हो जाए, दोनों एक साथ हो जाए, तो आपको जो जब इनकमिंग कॉल आए तो उस समय अपने डिस्प्ले के लगभग 20 सेंटीमीटर ऊपर अपने हथेली को इधर उधर फेरना है, स्लाइड करना है 20 सेंटीमीटर ऊपर, ध्यान रहेगा इस। इसके बाद वह कॉल ऑटोमेटिक रिसीव हो जाएगी और हैंड फ्री के साथ रिसीव होगी। तो दोस्तों इस तरीके से सारे स्मार्ट फीचर जो कि कॉलिंग से रिलेटेड हैं, इनका यूज आप लोग बहुत ही बारीकी से इस तरीके से बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।